नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी दर्शकों का और आपके साथ मैं हूँ अक्षए बिद्वा और आप देख रहें हिंदी खबर पर महा मुकाबला गोरकपुर फूलपुर की जंग है आज दो सीटें है उत्तर प्रदेश की बहुत महत्पूर जहां पर सत्ता की साख दाव पर है सरकार की साख दाव पर है एक सीट योगी आधितनात की सांसद बनने के मुख्यमंतरी बनने के बाद छोड़ी हुई सीट है गोरकपुर दूसरी आपके सामने है वोट जो लोग डाल रहे हैं वो आपको हम दिखा रहे हैं आज उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी ने भी वोट डाला है इसके लावा डिप्टी सेम केशब प्रसाद मोरे ने भी मतदान किया है और हिंदी खवर से खास बातचीत भी की डिप्टी सेम ने त तो कहा कि 14 मार्च को जब नतीजें आएंगे तो कमल ही खिलेगा ये तज़्वीरें आपके सामने हैं चार तज़्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं गटबंधन की भी आज अगनी परिक्षा है एक तज़्वीर में आप देख सकते हैं कि मट के तमाम लोग योगी आदितना अपनी सीट पर फूलपूर में डिप्टी सीम कीशब प्रसाद बूरे पहुँँचे क्योंकि उनकी अपनी सीट है जहां से वो खिवंत्री बनने के बाद ये सीट इसका सानसतपद खाली पड़ा हुआ था सानसदीय सीट ये खाली थी वहाँ पर खुद कीशब प्रसाद ब तो चलिए आज के हमारे पैनल हमारे आज के चर्चा के मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं आपको उनसे हम मिलवा देते हैं हमारे हिंदी खबर के दर्शोगों को और इसके बाद हम चर्चा की शुरुआत करेंगे और आज बंधन करेंगे कि यह जो महा मकाबला है सरकार का आज और ये अगनी परिक्षा जो है कि आपने इतने दिन जो प्रियास किये हैं उस प्रियास का नतीजा फल जनता आपको क्या देती है कितने नमबर देती है उस मद्दान से बहुत कुछ साफ होगा हमारे मेमान हमारे भी जाच चुकी है तो आए उनसे आपको मिलवा देते है सबसु पहले हमारे साथ केके पांडे जी है आप कॉंग्रिस से हैं लखनहों में आप मौझूद है वरिष पत्रकार पीके तिवारी लखनों स्टू兜ी में मेरे साथ है केसी जैन सहाब है समाजवाधी पार्टी से लगन स्टूरी सभी दिली स्टूरी मेरे हैं अब सभी महमानों का बहुत-बहुत स्वागत है हिंदी खबर के स्टूरीयो में तो सबसे पहले पॉलिटिकल रियक्षिन लें हम उसके पहले पी के तिवारी जी वर्श पत्रकार है विपक्ष के व्यंगवान तमाम चीजें इस वक्त आपके सामने रही हैं क्या लग रहा हुत तो प्रुदेश में ये प्रतिश्टा पूप चुनाव है जाहिर है कि गुरबपुर दिखा जाए तो मुख्यमंत्री योगी आदितिनाद वो स्वेम वहां के सांसद रहे हैं लगातार और अजे रहे हैं बिलकुल अपराजे रहे हैं और इस समय मुख्यमंत्री भी हैं सरकार का एक साल पूरा होने जा रहा है उनिस मार्श को उन्हेंने पिछले साल में श्रपत ली थी अब एक निगाह ये भी लोगों की लगी हुई है लेकिन एक बात ये भी बहुत महत्पूर्ण है कि वो मंदिर जो जिस मठ के गुरकनात मंदिर के वो महंत हैं और उससे उनका संबंध है तो उसकी भी एक बहुत से तबके की आस्था जुड़ी हुई है मैं समझता हूँ कि वहाँ पर जातिवाद या धर्मवाद भी पीछे चूड़ जाता है धर्म तो जाहर है कि वो सनातन धर्म की बात है और हिंदू धर्म की बात कही जाती है तो हो सकता है जातिका फैक्टर वहाँ पर कम पड भारती जनता पार्टी सशक्त पड़ सकती है गुरफपुर में इस बार भी क्योंकि बहुत से लोग यह सोच सकते हैं कि योगी की बाबा की प्रतिष्ठा दाओं पर है और क्यों उनको नीचा समय देखना पड़े और एक बार उनको फिर हम लोगों को सपोर्ट करना चाहिए रह गई पूलपुर के बाद तो भारती जनता पार्टी की कभी भी सीट नहीं रही थी और इस बार जरूर दो हजार चौदा में केशो परसाद मौरिया ने चुनाव जीत दिया था लेकिन जाहिर है कि विपक्षी के पास खोने का कुछ भी नहीं है और उनकी एकदा के जो नहीं खड़े किये गये हैं और बहुजन समाज पार्टी के जो अद्यक्ष हैं मायवती उन्होंने सपोर्ट देने की खोशना भी कर दी है तो उसका एक यह बहुत बड़ा ट्राइल भी हो जाएगा टेस्ट भी हो जाएगा और वहाँ पर यह देखने वाली चीज है कि दोनों पार्टी जो है वो उनकी बहुत संख्यक बन जाती है स्टिटी है हमारे राजनतिक सलाकार है एक विश्च जी स्टूडियो में अट्राइड बता रहे हैं कुलपूर का गुरखपूर का क्या आप सहमत है से इससे आखिये आकलन से मैं लगबक सहमत हूँ मैं थोड़ में बहुत फर्क है, बाई एलेक्शन में लहर जैसी कोई चीज नहीं होती है, बाई एलेक्शन जो होता है, वो इंडिविजूल अपने कंडिडेट की हार्ड कोर जो वोट बैंक की अर्निंग होती है, उस चीज पे होती है, यही रीजन था कि बीजेपी की कभी भी सीट फूल जी ने जो यह सीट अर्जित की, आप बोल सकते हैं कि योगी अधितनाथ अगर बीजेपी छोड़ के फिर निर्दली खड़े हो, तो फिर वहां पे जीट जाएंगे, उसका रीजन है, गोरतपूर की सीट वो हार्ड कोर इंडिविजूल जो कॉंट्रिविशन है योगी पाउजूद भी आपने देखा हुआगा 2014 में कि कहीं कहीं निर्दली प्रत्यासी ही बड़े अच्छे तरीके से बड़े अच्छे वोटों से जीत गए, बीजेपी कॉंग्रेस या अच्छी पाटियों के कंडिडेट हार गये, दूसरा क्वेस्टन बाई एलेक्शन और में कंडिडेट चुनार से आए हुए है, ये बीजेपी भी जातिगत समीकरण को साधने की कोशिश कर रही है, तभी पटेल कंडिडेट को ले आए है, इसका मतलब है कि बीजेपी अपने आप में बहुत कॉंफिडेंट नहीं है, नहीं तो सौ किलोमेटर दूर से किसी एक उशाद मोर्या के अपनी उसकी लड़ाई है, बीजेपी का मैंने ये देखा है, बहुत सारे बाई एलेक्शन हुए थे, बीजेपी उसमें हार गई थी, मेन पार्टी जो होता है, वो बाई एलेक्शन को बहुत सीरियसली नहीं लेती है, अंतिम्डे में ये बोला जा सकता ह है कि फूलपूर का इलेक्शन इनके लिए वाकही में बहुत चैलेंजिंग है, बीजेपी के लिए, लेकिन गोरकपूर के लिए आज ही नहीं, कल भी अगर कोई एलेक्शन होगा, क्योंकि वो उनकी हार्ड कोर अंसीड है, उन्होंने बहुत मेहनत की है, पिछले 10, 15, 20, 25 सा साल से तो वहां के लिए तो रिसर्ट अलेडी डिक्लेर आप मान सकते हैं, ठीक है, तो इस बात कर क्या जबाब देंगे आप राजी मिश्रा, ये फूलपूर जो आपके लिए एक कॉन्फिलिक्टेट सीट हो रही है इस वक्त, क्या लगता है कि चुनोती गोरकपुर नहीं चुनोती सर्फ फूलपूर ही है? जीत है और हमने एक एक पन्ना पैमुद बना रखा है, हर आत्मी विवेक्ति को और निचित हमने वहाँ पर मेजमेंट करके चुनाओ जीता है, और जिस तरह हम जीते ही निचित ये दोनों सीटे हमने जीत नहीं, जीत तो होगी होगी, हमने अंतराल बनाने के लिए लड़ा पार्टी उस में खटता हुई थी, ऐसा नहीं थी, खटता नहीं हुई थी, आज लगात 2017 में भी पार्टी खटता हुई थी, लड़ने के लिए दोनों लड़े थे, क्या हाल हुआ था, लेकिन उनको फूरे तीनों ही खटता हो जाए, लेकिन हम आपको कॉन्फिडेंस कह र जिस तरीके से जो confidence है भारती जन्ता पार्टी जो दिखा रही है आप देखिये वहां पे कितनी रहे लिया हुई, कौन वहां पे उत्रा और किस तरीके से भारती जन्ता पार्टी के लोग वहन माय‌वती जी के समर्थन के बाद में किस तरीके से दैस्ट में आ गए है और उन्हें इस परशूप से अपने भासर में कहा भी जब उन्होंने पीसी की कि जो सबसे अच्छे से रड़ रहा है अब उसके साथ में ऐसे में मायवतिजी ने जब यह देखा कि समाजवादी पार्टी वहां बहुत ताकत वर तरीके से रड़ रही है तो उन्होंने का नथीजा यह हुआ कि बारति जयंता पार्टी के बड़े बड़े नेता नाप सरा पकने लगे अरुज इसलिए यह वापस समाजवादी पार्टी को इकै रहा है और समाजवादी पार्टी दो रोज जगह की सीटे बहुत बड़े अंतर से जीत रही है यह जरूर है कि भारती जिंता पार्टी का बड़ बोलापन है अब यह कि जिस तरीके से भी हमारे पत्रकार साथी जो समिच्छा करें तो उनकी समिच्छा बिल्कुल अपनी जगहें पे आपको मैं स्विकार नहीं कर रहा हूं आपकी समिच्छा अपनी जगहें पे सही है मैं आपकी समिच्छा को नहीं नकार रहा हूं सबकी अपनी अपनी समिच्छा होती है कई पत्रकार यह भी कह रहें कि जो वहाँ पर गए देखें उनकी समिच्छा अपनी है मैं आपको नक लेकर भावनात्मक के साथ साथ भावनात्मक ये वहाँ पर गौरकपुर में सव से ज़्यादा जो बच्चों की मौते हुई जो देखिए कोई अपने बच्चे की मौत पर किसी को ओट नहीं देरा चाहिएगा कि क्या भी होसता है पार्ति जन्ता पार्टी की सरकार आने के बाद में तो जो मुद्दे हैं मुद्दे भावनात्मक चुराओं होने के बाद में भी गौन नहीं हो जाएंगे मुद्दों पर भी चुनाओं हो रहा है कि इन्हों ने कुछ नहीं किया एक साल बीत गया चुनाओं का एक साल से बुक्क मंत्री है बदले में किया दिया बच्चों की सौव से ज़्यादा मौते तो ऐसे में हमें नहीं लगता है कि कहीं पर भी दोनों जगाओं में कहीं पर भी इनका चुना फिट बैट रहा है दोनों जगाओं बिल्कुल हिले वे हैं इसे लिए सार, छचुदर, सुपनखा, रावण, लंका क्या-क्या ले करके आ गए कहीं विकास की बात ही नहीं कर रहे हैं क्यों कोई काम नहीं किया ठीक है केके पांट जी ये जो कह रहे है केसी जेन इमोशनल रहेगा, मुद्दे रहेंगे, वैसे तो आपकी पार्टी अपने आप में सभा के साथ गठबंधन करके चुनोती देने का एक प्यास कर चुकी है, नतीज़ा कुछ खास नहीं निकला था देखें बिधान सभा की चुनाओ की परिस्तितिया अलग थी और जो गठबंधन बार बार कहा जाता है कि सफा और कांगरेस का गठबंधन बिधान सभा में हुआ था, उस पर भी जना प्रकाश डालने की जवरत थे कि वह गठबंधन लास्ट मूमेंट में, और लास्ट मू पुन्ही के पार्टी के लोगों दोरा कहा जा रहा था कि गठबंधन ठीक नहीं है, यानि हमको बिरोधियों की जरूरत ही नहीं थी, हमारा गठबंधन के ही लोग आपस में एक दूसरे के बिरोध में भी लग जग जए इसलिए उससे तुल्ला नहीं की जा सकती, आज की इ चैनल पर सुन रहा था, बहुत अच्छी समिच्छा करते हैं अब जी, दन्यवार लेकिन गोरकपुर की जो ही स्थितिय ऐसा नहीं है कि वह मंदिर की एकदम बपंध की वह सीट है, वहां से हमने मंदिर को हराया है, वहां के महंत को हरकेस बहादूर को जिताया है, नरसिंग नाराण पांडे वही से सामसद हुए रहे हैं, ऐसा नहीं है, एक एलेक्षन ऐसा था जो अबाइद दिनाज जी के समय का था और रामकृस दिवेदी जी बाई एलेक्षन मानी पार साइदा बड़े पत्रकार हैं जानते हम लोग तो पैदा भी नहीं हुए थे, उस पूलपूर में 11 बजे तल जो मद्दान हुआ है, वो 12 फीजदी हुआ है, अकेले फूलपूर में, पूलपूर संसदी सीट, गोरकपूर में 11 बजे तक का मद्दान प्रतिशत 17, यहां 5 प्रतिशत मद्दान जादा है, फूलपूर में 12 प्रतिशत तो गोरकपूर में 17 प्र तो चुनाब में अब तक जो प्रतीशत सामने आया है ये ठीक 11 बजे तक का प्रतीशत है क्योंकि 15 मिनट ऊपर हो चुके हैं 17 मिनट तो 11 बजे तक का ये प्रतीशत आपको हम बता रहे हैं गुरतपर और फूलफुर बार आती है या संकट आता है तो नेवले और साप ये दोनों साथ साथ रहते हैं इनकी यही गतिये इसके अथिक तर कुछ नहीं है अब भुआ बतीजे में कौन साइकिल समालेगा और कौन आती समालेगा या पस मेते करा हम तो इन दोनों के उपर कमल खिलाएंगे तो लगातार जो राजनितिक प्रतिक्रियां हैं वो सब सामने आ रही है हर पार्टी अपने आपको लेकर जीत को लेकर बहुत आश्योस नज़र आती है प्रतिशत की हम बात कर रहे थे मदान प्रतिशत जो अपसे कुछी देर पहले सामने आया है 15 मिट पहले का यानि ठीक 11 बजे तक के लिए फूलपुर में 12 प्रतिशत मतदान हो चुका है जबकि गोरखपुर में 5 प्रतिशत इससे जाड़ा हुआ है 17 प्रतिशत मतदान की खब प्रतिशत का रोल होता है मैं आपको बता देता हूं वोटिंग में अगर सब्सक्राइब चला जाए तब तो यह इंडिकेशन होता है कि यह लहर की खबर है और जो भी पार्टी या कंडिडेट जीतेगा बहुत बड़े मार्जिन से वह जीतेगा अगर वोटिंग प्रतिश या स्टेट लेबल पर देखा जाए तो हंग जो है गवर्मेंट बनने की वहां पर संभावना होती है मेरे ख्याल से दो बज़े तक हमें और वेट करना चाहिए अगर दो बज़े तक यह प्रतिशत आपका लगबग जिसे 35 साल एक हिली फीगर प्रतिशत आ गया तो इसका म कि चाहिए जो लाहर के टाइम य्ए में एलेक्शन में होता है मैं यहीं बोलना चाहता हूं कि यहां पर बाई एलेक्शन के का जो लॉजिक है लोगों की सोच अलग होती है ठीक है पीके तिवारी जी जैनल यह हम लोग देखते हैं कि आम तोर पर बारा क्योंकि आज इतवार का दिन भी है लोग ज्यादा लेकिन बारा बज़े तक एक बज़े तक लंच करके आफ्टर लंच टाइम लोग अपनी दैनिक चरया से निवरत होकर जादा मदान के लिए निकले यह उमीद हम कर सकते हैं या पर अक्सर यह देखा गया है कि जब जनता परिवरतन की मूड में नहीं होती तब मतदान कम होता मैं समझता हूँ कि साथ बज़े से मतदान शुरू हुआ और यह मतदान प्रतिशत यह अलग बात है कि पूलपुर में बारा प्रिश्चत और गुरगपुर में सत्रा प्रिश्चत है तो सत्रा प्रिश्चत होने यानि पांच प्रिश्चत जादा हुआ है वहाँ पर मद्दान लेकिन इसको भी बहुत उत्साजनक अभी के सिती से नहीं कहा जा सकता है क्योंकि एक हिसाब से देखा जाया तो बारा प्रिश्चत तो बहुत ही कम हुआ और सत्रा प्रिश्चत भी बहुत उत्साजनक नहीं कहा जा सकता मिश्रा जी की एक बात से मैं सहमत हूँ कि संडे है और हो सकता है कि वो थोड़ा रिलाक्स मूड में हो और इसके बाद में मतदान प्रिश्चत बढ़े पांच बीजे तक दिखाई पड़ जाएगा लेकिन मेरा अपना अनुमान है कि इसमें ऑसत मतदान प्रिशचत से जादा नहीं होगा साठ प्रिश्चत से ऊपर कहीं नहीं होना चाहिए मैं समझता हूँ अगर आउसत होगा तो फूलपूर में सपा बसपा जीच जाएगी आपका जो अनुमान है अगर आउसत हो भी सकता है लेकिन फूलपूर के पूल जे पूलपूर की अगर आपने बात कही तो वहाँ पर एक फैक्टर को आपको ज़रूर कंसीडर करना पड़ेगा कि अतीक अहम अतीक अहमद अलहाबाद के ही निवासी है और फूलपूर से सांसत रह चुके है और जाहर है कि वो उनका एक माफिया वर्ल्ड में भी एक नाम है वो बहुत से मुकद्मे उनके चल रहे हैं उनके खिलाब दरजनों और बहुत सारे लोगों से हजारों लोगों से उनके व्य जाएंगे तो ऐसे फैक्टर में जो अन्यवोट है वो उन में बटवारा होगा वो निर्दली प्रत्याशी केवल कहने को निर्दली प्रत्याशी नहीं है बकि एक मजबूत निर्दली प्रत्याशी ठीक है चली केके पांडी की ओर हम आते हैं आपकी बात अधुरी रह गए थ तो मैं ये कह रहा था कि वहां मट से संबंधित लोग भी चुनाव में थे लेकिन इसके बावजूद भी चुनाव हा रहे हैं आज इस तितिया है कि लगबग तीस साल के आसपास से ही हसीट महंत जी के इनके मट के जिम्में है तीस साल से कोई इनको हरा नहीं पाया है इस त सितिया एक चीज जो बता रहे थे हमारे दोनों बरिष्ट पत्रकार कि इस सितिया जी है कि इसमें मुद्दे अलग और सारी चीजे बड़ा एनालिसिस करके लोगों का वोट होता है पूरे देश और परदेश का नहीं एक सीट दो सीट का चुनाव होता है ऐसी सितिया में च जिले की लोगों की आकांचाहे बहुत बढ़ जाती है गोरखपुर की जनता 2017 से इंतजार कर रही है जिनके घरों में जिनके आसू आज तक सूखे नहीं जिनके बच्चे काल कवलित हो गए और उसी गोरखपुर में महोत्सो मना के रंगरेलिया मनाई गई गई सरकार द्व ही होते हैं लेकिन उसी गोरखपुर सहर में महोत्सो मना के उनको चुकि सैफ़ई का बदला लेना था कि सैफ़ई में अखिलेश जी मनाते थे तो क्यों ना मनाए उनको उन बच्चों कि मृत्युका इस सरकार को जरा भी कर्ष्ट नहीं हुआ वह माबाप और वहां की जनता उठाते रहे जोगी जी कि यह सब होना चाहिए होना चाहिए और मुख्यमंतरी के रूप में जब कहना पड़ा कि यह होता रहता है तो दोनों में बड़ा अंतर रहा है सांसत के रूप में जिम्मेदारी मुख्यमंतरी के रूप में जिम्मेदारी जमीन आश्मान का अंतर ह जाता है और जो गोरखपुर को एक साल से अप एक्षा रही है एक हबते बाद एक साल पूरा होने जा रहा है उस अप एक्षाओं पर यह सरकार एक परसेंट भी अब तक खरी नहीं उतरी है बिलकुल उसी गोरखपुर में कार में जला के पिट्रोल छिडिक के लोग मारे जात है जिन्नोंने वही पला बढ़ाए आज गोरखपुर की जनता पूरी तरह से इन सारे चीजों का बदला लेके भारती जनता बार्टी को हराने का काम करेंगी और एक्षा जी की समछा सही है लेकिन आज एक बार फिर भारती जनता पार्टी गोरखपुर में हारेगी जो साल पहले हुआ था ठीक है राजे मुश्रा आरोप केके पांडे के बहुत गंभीर हैं वाकई में ये स्थधी गुरखपुर की है आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं सौ बच्चों का जो इंतकाल रहा उनका जो निखन रहा वो अपने आप में बहुत बड़ी समस्य है मेरी बास सपना देखना तो ने आरोपों की बात है आरोपों का जवाब दीजे सपने तो बात चीज़ है मैं पहले पहले मिया सुन लीजे तीन बार हवैद नाज जी और पांच बार योगी आदितनात ये लगातार गोरकपुर की जो सीट रही और जिस तरह से आप मेरे मित्र बता रहे ते जिस तरह से इस पीज दे रहे ते ये लड़ाई किस ने लड़ी संसस से सड़क तक अगर गोरकपुर किसी ले लड़े तो वो योगी आदितनात आता है प्रिया मेत्र पहले मुझे बोचे दीजे लिजे पूरुवराग्जा कारे थे सब्सक्राइब और सांसक पे उन्हों नहीं का कि पंजैटिस की बिमारी है और ये लिए रहे तो वो योगी अदितनात ने चाए और आज पंजैटिस की बिमारी दूर करी गई तो वो योगी आदितनात ने ने मेरे प्रियमें कि बारह महींने में इन्हों क्या कर दिया और से चार सार्वारे बीसे थे सब्सक्राइब कुछ नहीं है जिस तरह से ये बात कर रहे हैं हाँ और ये हुगेरी लाल के अदितनात ने देखना बन का है ले कैजे फूर पार्क राइट तक भाँ फूर पार्क नहीं बना अरे मैं बता रहा हूँ है। कि सरकार कप तक चलती हैं जब आते हैं तो वह पहले से प्लानिंग बनती है जुना रहे हैं अफ्टनिया पार्णी जी आरी साजित बेखता होनी चाहिए और आम जंता से राय सब्सक्राइब नहीं अब दोने अचीटे बना देगी अरे आप लोग चाहिए तैयारी कि ये चौदर तारी को रोने की पतन का समय उत्तर पते से साही आई ये भी बताऊं यूपी वे तारी को यूपी ये के तुटर विल लगे इसाथ पसंद वोगे अब मैं आपको सबतार हूँ जो कास करता है औ काम करने का तरीका मैं तो ये बोलता हूँ कि बीजेपी अगर दोनों सीटे भी हार जाएगी न तो भी बीजेपी के ऊपर कोई बहुत फर्क नहीं परने वाला है क्योंकि गवर्मेंट सेंटर में और केंदर में उनकी है ये जो बाई इलेक्शन हो रहा है डेफिनेटली जो बीपक्षों होते हैं जो हार गए हैं उनके इसर कुछ नहीं होगा आप वह देखेगा इनकी तैयारी वर्सेस जो है दूसरों की तैयारी की मैं बात कर रहा हूं इनका पोटेंशियल इनकी मतलब पाकत जिस हिसाब से ये चुनाओं को पूरा इस्टिजाइस करते हैं जिसरा जी एक सब्द में आपकी बात का जबाब दे दूँ यूपीय का गटबंदार उत्तर प्रदेश में आज आज आपके बड़े चैनल पर का के जा रहा हूं 80 सीट जीतेगा यूपीय का गटबंदार अरे सब्सक्राइब की भूमिका हमारी सुरू हो गई है अज तरीके की छोड़िये बात जब जो जी जाता है वह सिकंदर आपकी यह भी जीती हुई है तो आपको काम करने का तरीका बें जाना रहा है आज बना उस तरीके से बोल रहा हूं आखिर बीजेपी क्यों जादा तर इलेक्शन जीती जा रही है इस चीज को समझने की जरूरत है आप मुझे बताईए आपने भी तो अच्छा सोच करके आप लोग भी जिम्मेदार है इसके लिए ने ने जीतने वाली बीजेपी कहती है कि यह बीजेपी ने तर तो किस सरकार अरे वहां का जो लोकल फ्रंट सरकार बना रहा हूं उसकी तो आप बात करते हैं अब लोगों ने बोला मैं बीजेपी का सेवर नहीं कर रहा हूं अगर बीजेपी कुछ कर रही है तो आप लोगों ने भी साने वह सारी चीज़ें की हैं सरकार बनाने के लिए आप लोगों ने भी सारे हतकंडे अपना आए हैं सर आप ही ने बोला मैं जीट रही है आप लोगों इसके लिए हैं क्यें के पांडे साथ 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 को सर आपकी पार्टी ने भी राच किया है लेकिन इसके बहुजुद हमने सरकार नहीं बनाया क्योंगी सरकार को दर दावरें पांटे संविक्षा करना जिए बिजेपी ओचाए तरीके सही हो या गलत हो मैं उसको नहीं बोल रहा हूं और गलत तरीकों का मैं फेवर नहीं करता हूं लेकिन इलेक्शन के टाइम पे सारी पार्टियां हर तरीके जो उनको समझ में आते हैं अपनाते हैं सोचने समझने वाली बात है मैं खुड आप लोगो अब तो खरीद लिया गया सर यही अगर हम प्जेपी के पक्ताशी साब उचाएंगे ना उसलग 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 नहीं बोला कॉल्स में बनाया तो प्जेपी वालों ने भी तो पार्ट सब्सक्राइब दिया था ना कि एक सीर से आपनों उने बिजेपी के गवर्मेंट गिर सर आप लोग अपनाते हैं दूसरा आप पांड़ी एक मिट पांड़ी आप समिच्छा तो करने दीजे आपको जो हत गंडा समझ में आ रहा रहा है आप देखिए ऐसा है कि हर मैं फिर वही नैतिक्ता की बात करता हूं कल भी इसी चीज़ पे हो रही थी सब बहुत सारे मेरे आप जो मित्र बैठे हैं बैठे कोंसी पार्टी बढ़ी लेती कैसा आप मुझे बताईए तरह रहे हैं आप मुझे यह बताईए आज की डेट में समाजवादी पार्टी और बस्मा ने एक सीट के लिए सर कर लिया है इसे दिखता है एक दूसरे को टला लेके यह समाजवा साथ साल की लडाएं को आपने को यह साथ साल की लडाएं को यह साथ साल आपकी गौवर्मेंट रही समिक्षा तो करने दीजिए उसमें थोड़ी कोई बुराई होनी चाहिए हर आदमी अपने चश्मे से देखता है केसी जन साब देखिए अच्छे जी अभी हमारे बारती जनता पार्टी के साथ ही इस तरीके से कह रहे थे की मोदी जी ने यह दिया देखिए मोदी जी तो किसको दे रहे हैं अपने दूसरे मोदी को दे रहे हैं वो लेके पैसा लेके भाग रहा है या फिर मालिया को दे रहे हो पैसा ल हुआ इतना काम कभी नहीं हुआ आप वहां की सड़के देख लिए जो वह देख लीजिए वहां पर धाई सो बेट का हस्पिटल दिया वह देख लीजिए और उसके बाद में एक साल अगर बीट गया है अगर इस पर सवाल होता है कि एक साल बीट गया आपने गोरखपुर में क्या दिए तो बिल्कुल यह सवाल लाजमी है और रही बात यह कि सभर्थन के ले करके अभि जो भारती जिद्पार्टी के साथ ही कह रहे थे कि अभाई आप पो सभर्थन ले लेते हैं मायायक जीजी सोते सभर्थन दे लेती हैं यह सउधेबाजी है अरे आप तो जम्मू गुंदे टूप परें पर जो एक अपनी बात को रहा हूं थी जो मायावती जाह शुन लिए जिस तरीके से इन्हों ने सब्दों का उप्योग किया उनको सुपनगा तक कह दिया यह कहां कि नेतिकता है यह इस तरीके के भौडे सब्दों का इस्तेवाल राजजीत में जो पहले कभी नहीं हुआ उस तरीके के सब्दों का इस्तेबाल, अभी इसके पहले एक चुरा हुआ था, कांग्रेस के एक साथी ने कुछ कहे दिया था, उनको कांग्रेस से बाहर तक होना पड़ा, उनको नोटिस तक जारी हुई, रावल गादी ये उनको नोटिस जारी की, इनके नंदि गोपाल और फिर कहते हैं, वहाँ भारती जनता पार्टी की सरकार बन रही है, मेगाले में, आप ये बताइए, अगर सो कुन्टर सोहें, सोने की मूर्ती हो, और उसमें दो किलो लोहा हो, तो उसको लोहें की मूर्ती कहेंगे, कि सोने की मूर्ती कहेंगे, इसको लोहें की मूर्ती कह की हिसाब से काम भी कर रहा है राज जिपाल भारती जन्ता पार्टी के एजेंट के रूप में काम कर रहा है उसको नहीं मंतल दे राज की सबसे कम सीटे कि आईए आप सरकार बनाएए यह यह कर रहे हैं दो जगाहों पे चुनी हुई सरकार को इरोड़ी गिराने का काम किया खड़े में चुनी हुई सरकार को इरोड़ी गिराया कांग्रेस की और सुप्रेम कोट ने तमाचा बारा वहां पे राज़्टर सासर लगाने का प्रयास किया और आखिर में वटा यह यह काम कर रहे हैं जीद रही हैं कैसे बात पार जीद रही हैं कितने मंत्री इनकी हारें यह इसकी समचा नहीं कर रहे हैं करें हैं जीद रहे हैं देखिए एक बार जंता ने इनको अवसर दिया है लेकिर दूसरी बार जंता बिलकुल इनको अवसर नहीं दे रहा चाहती है क्योंकि जंता इनकी सरकार से पूर्टा ओप चुकी है उससे छुटकारा पाना चाहती है इसलिए जहाँ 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 दुबारा चुरा हो रहा है बाइलेक्षन हो रहा है राजिस्थार में चुरा हुआ देखिए क्या परड़ाम हुआ जहाँ जहाँ बाइलेक्षन हो रहा है दुबारा चुरा हो रहा है वहाँ वहाँ पीछे से कमल बुर जाता जा रहा है आगे बोते जा रहे हैं लेकिन पीछे से पूरता साफ होता जा रहा है और गोरकपूर फूल पूर चुराओं में इनका ये परड़ाम दिखाए देगा मायावती जी को जो गाली दी है इनके भारती जिन तक पार्टी के रेता हुने उसका बदला ओट के बाद जिब से वहां का दलि ठीक है तो राजी मिश्रा जी ये बड़ा सवाल आकर ये है जो आरोप लगते रहें बीजे पी की उपर गोरकपूर में तमाम बातें अभी पांड़ी जी ने बहुत कुछ कहीं पीके तिवारी जी की पास में आता हूँ पीके तिवारी जी ये बताईए कि ये जो मुद्द तो मतदाता ही करेगा ना उसका तो अधिकार इसके हाथ में कि मुद्दों से भी जादा यहां पर आस्था काम करेगी और मुद्दों से भी जादा यहां पर रणनीत काम करेगी अक्षे जी मेरी अपनी ये मानिता है गोरकपूर में तो साफ साफ और रणनीत जो है वो बू लेकर बैठा है उसका brainwash कैसे करेंगे कुछ आपको लगता है कुछ emotional hurt होगा गोरखपुर की जनता में एक जो बड़ा वहां पर एक जो बड़ा incident हुआ है आप सही कह रहे हैं लेकिन लेकिन उसके बाद में भी ऐसा होता है कि रातो रात जो है वो कुछ बाते ऐसी हो जाती है कि वो रड़नी थी वहां पर काम करती है इस लिहाज से वो इसकी कोई आप guarantee हम लोग नहीं कर सकते हैं कि यही मुद्दे हावी रहेंगे और यही बात हावी रहेगी अभी देखिए Congress का भी candidate जो पूल पूर में है वो कोई ऐसा नहीं कि बहुत हलका candidate है वो भी उनके फादर जो अब माली यह वोटों का बटवारा ऐसा हो जाता है तो उसमें थोड़े से भी margin से जो आगे निकल जाएगा वो जीत जाएगा तो यह strategy जबरूर काम करेगी यह मेरा मनना है ठीक है कि बाटी जी यह जो सबसे बड़ा सवाल उठता है कि आरोप पर त्यारूप का दौर लगा तो कॉंग्रस फाइट में कहा है? अखिले से आदो जी पहले से हमारे गड़बंदन के साथ ही रहे हैं और ऐसी यह चुकि बाई एलेक्सन को हम 2019 से तो नहीं ले सकते हैं तो ऐसे इस्तिती में 2019 की हमारी रणनीत है किस प्रांत में किस के साथ हमें जाना है किस प्रांत में क्या हमारी रणनीत होगी? सोला हैसे प्रदेस है पूरे देश में जहां हम सीधे भारती जन्ता पार्टी से लड़ते हैं हो छत्री दल भी वहारा रहते हैं तो उन्हें छत्री दलों से हमारी इस्तिति क्या होगी चंद्रबाब उनाईडू बीजेपी छोड़के एक तरह से चले ही गै हमारा प्रयास होगा वो भी हमारे साथ आए जीतन रामाजी बीजेपी छोड़ के चले गए देखे कहीं कहीं संकेत बताता है आज संकेत ये बता रहा उस समय हमें छोड़ के लोग 2014 में जा रहे थे बहुत साब बात है आज वो संकेत था कि हम कहीं कहीं हार रहे है गंटा सुनने का काम कर रहे हैं आज यह संकेत है कि यूपिये की 2019 में सरकार बनने जा रहे हैं और उस संकेत के तब चलते तमाम दल जो बीजेपी से नाराज होके जा रहे हैं वही असर ओटरों पे भी पढ़ने के सिती है ओटर हमारे आपके तरह से कहीं वो चिलाता नहीं है ओटर को भी यह पता वो भी कम सकंद इतना एनलसिस करेगा कि फूल पुर में इलाहाबाद में क्या क्या हुआ कैसे कैसे हुआ वह भी हो सकता पीछे जाने का काम करेगा तो उसको भी यह बाद पता लगेगा कि हिंदुस्तान में अगर पहला आई आई एम आया तो इलाहाब इन्वस्टी को एक बड़ी भारी जमीन कांग्रेस की सरकार ने दिलाया ला फैकल्टी खोलने के लिए तो भी कामिल लहाबाद में तुमाजवादी पार्टी की सरकार ने अपने कारिकाल में कि लहाबाद में कौन सा आई आई है मैं इंज्टी नाई नाई देखे नंबर वन पे एंडिया का अधा आटा है सुरिए मोतिलाल नहिरू कि तुन ही वाला आप वोतिला सारी हां अरे सर वो एना नारी सी रिजनल इंजिन्निंग को लेज है मैनेजमेंट का कौन सा इंजिन्स सुरो बताइए आप हर जगह बीच में कुट्ट चले जा रहे हैं इनकी तुन ही वाला वालाँ विदेच सर्ण नहीं आया हो आपने जो जानकारी शेयर की वो गलत तो पांडे जी गलत जानकारी थी उसलिए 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 नाम बताएं इसलिए जो इंडिया के टॉक टेंग में आता है यहांद में खुला हो फोला जाता है मैं वाही बताओं किसकी जमीन फॉला वालाओं किसकी जमीन पर हो आपना पहल पके पन्दे जी वह पॉलता हो और साथ साथ कांडर्स रही है कि में वाहाँ वाहाँ ने कि आप दिया है है जानकारी गलत आई इसलिए है जब बारे खुल ले ते मैनेजमेंट के इसमें पहला इलाहबाद में खुला है आपको चाहिए कि इंडिया का नंबर वन मैनेजमेंट इंस्टिउट कॉंग्रेस अब हो गई सर आप देखिये गर्मान नियुक है आपकी बात को नहीं मानेंगे मेरे नॉलिज में तो इलाहबाद में कोई टॉप 10 मैनेजमेंट इंस्टिउट नहीं है इंबी ए का मैं आपको बता करता हूं कि इंडुस्तार में बारे खुले तो पहला इलाहबाद में खुला सर वो मैं मान सकता हूं मैं इसको लग रहा एक है मिस्रा जी आप ट्रीबी चैनलों पे जल्दी आना सुरू किया इसलिए आपको उतावलापन कुछ या देए अरे सर गलत रात को मैं क्यों सपोर्ट करूगा बात उताला पर जी नहीं है लेकिन नहीं देखें आप किसी पार्टी सब्रॉंग करते हैं और नेता है इसका मतलब नहीं है कि जो आप बोल देंगे मैं बाल दूगा रहाबाद में सर कोई टॉप्टेन मैनेजमेंट इस इस आज अब मैं का रहा हूँ है मैं का रहा हूँ आज भी है इस दिबेट के बाद एक के मिस्रा जी आप उससे पूछ लीजेगा नहीं हमारे हमारे दैशों को उता दीए उनकी जानकारी दूस्त हो जाएगी सर कोई गलत चीज थोड़ी है कि जो हम छुट के आप से पूछेंगे बताईए अलाव आपने कौन सा मैनेजमेंट इंसिच्ट है जो इंडिया में टॉप 10 इंसिच्ट में आता हो मैनेजमेंट की के चलिए ठीक है मैं मैं पूछ लूगा सर आप से मैं मिश्रा जी थोड़ा से मेरा निवेदन सुन लीजे ये जितने भी IIT और NIT होते हैं उसमें हिस्ट्री भी पढ़ाई जाती एकनॉमिक्स भी पढ़ाई जाती मैनेजमेंट भी पढ़ाया जाता है तो थोड़ा सा उसको उस दिशा में समझ लीजे कि IIT NIT जो मोतिलाल नहरू इंस्टिट आफ टेक समयोजित कीजिए मेरा ये निवेदन है तिवारी जी सर प्री राद जोड के मेरा सुन लीजिए नेता होने का मतलब नहीं सारी चीजे आप सही बोलते हैं मैं पतासों मुद्द जानता हूं मैनेजमेंट इस तो केटेगराइजेशन होता है इंडिया के सब्सक्राइब नहीं है हम चुनाओं की उपर डिवेट पर बैटेए ये आप गलत चीज़ को क्यों बाद आप आप पूरी जानकारी शेर कीजिएगा आपको अगर हमारे नेताओं को ये नहीं पता है कि खेटकर सकते हैं khas a nao टे लिए खियो जानकारी दुरस्त करेंगे आ भी जानकारी दुरस्त करेंगे आप भी जानकारी दुरस्त करिए वश्यसी हम चाहा है रहे थे कि हाम बता टें तो की जानकारी दूरोस्त काना सही अच्छे जी और मेरे पास है मैं कहीं ढूंड रहा हूं मैंने सारा कुछ वो मेरे पास है कि किस नाम से है और उसका पहले नाम क्या था पिर नाम चल्ज किया गया ये भी मुझे मैं बता दूँ आपको सर मुद्दा ये रही है मुद्दा ठीक है एक बात दीच में आगी लेकिन चुनाओ की ज़्वेत अपाट हो रही थी हम मददान की उपर बात कर रहे हैं हम वोर्ट प्रोडिशत की उपर बात कर रहे हैं ह्वैर Jee WEG किसी दूसरी तरफ निकल गई खैर अफ समय समापती की हो और आप मेंसे बहुत मेमान ऐसे हैं जने कहीं और भी निकलना है तो बहुत-बहुत शुक्रिया आप ने जितना भी कीमती समय हमें दिया इसके लिए केके पांडे जी कॉंग्रेस की ओर से पीके तिवारी जी वरिश पत्रगार इसके लाबा केसी जैन समाजबादी पार्टी लखनव राजीब मिश्रा बीजेपी लखनव और आप सभी का बहुत-बहुत शुक्रिया एक के मिश्रा मेरे साथ अभी आगे चर्चा में बने रहेंगे एक ब्रेक के लिए हम रुक रहे हैं आप देखते रहे हैं दी खबर